दोस्तों TRS हिंदी का highlights channel TRS clips hindi में आपका स्वागत है। सीखिए, एंजॉय कीजिए। 11 एंड हाफ मंथ्स के बाद जब आपको पता चला कि आप वापसी करने जा रहे हो, वो उस फेज के बारे में भी कुछ बताइए।
हम्म।
कैसे पता चला, क्या महसूस हुआ दिल में?
हाँ, मैं आपको बताता हूँ। एक तो इन बिटवीन मैं वो बता दूँ, मंदिर परेड वाली एक बात तो मैंने बता दी। दूसरा, शायद एक दिन गुरुद्वारा परेड थी, तो उसमें एयरफोर्स के ऑफिसर्स थे, हम लोग थे, सात वो लोग थे और नौ हम थे, तीन सेकेंड लेफ्टिनेंट्स, तीन कैप्टन्स और तीन मेजर्स। तो आ, ये जब सारे इंजर्ड हो गए थे या लास्ट डे या तो फर्स्ट डे कैप्चर हो गए थे, एक दो जने ऐसे थे जो फर्स्ट डे जैसे उन्होंने अटैक किया और वो लोग बॉर्डर पे थे, कोई टनल खुदवा रहा था, कोई कुछ कर रहा था, कोई प्रिपेयर्ड ही नहीं था, कोई खड़ा खड़ा कुछ बातें कर रहा था। बिफोर दे रियलाइज पाकीज ने आके घेर लिया, बिकॉज बॉर्डर पे तो हम थे ही। तो उन्होंने सरप्राइज वो थे, या फिर हम लोगों को जो सारी लड़ाई लड़ी और इंजर्ड हो गए और उनको पता ही नहीं था और नेक्स्ट डे सीज फायर हो गया। और, और पायलट्स तो हमारे जो उस साइड में गए, उन्होंने बम डाले या स्ट्रैफिंग की, जो भी उनका टास्क पूरा किया, और फिर उनको अगर लग गई और वापस नहीं जा सके तो वो नेचुरली उनका वो ये, या तो वो आ, उनका खेल ख़त्म हो गया, वो बेचारे शहीद हो गए, नहीं तो वो पकड़े गए। तो हम सब लोग थे, तो वहाँ पर इनके एयरफोर्स के ऑफिसर में वैसे हमारे major Hamir was the senior most major साहब, ही वॉज दी, जितने भी हमारे जो कैदी थे उनका सीनियर थे, तो वही थे हमारे जैसे सीओ साहब होते हैं। लेकिन एयरफोर्स वालों को जब ले आया हमारे साथ में, तो कमांडर कोयलो करके एक अफसर था, उन दिनों के अंदर वो कमांडर था, तो वो लेफ्टिनेंट कर्नल के बराबर होते हैं। तो आ, कमांडर तो नेवी में होते हैं, इनको क्या बोलते हैं, विंग कमांडर, विंग कमांडर।
जी।
तो ये सीनियर मोस्ट थे, तो नेचुरली वो एक यूनिट, तो हमारे जो कैदी, जो सरदार जो बंदे थे बीएसएफ के और जो सिख रेजिमेंट के भी, जो भी मतलब आ, थे हमारे साथ प्रिजनर्स ऑफ वॉर, तो वो लोग आए तो उनको किया और उन्होंने वो तो बोला भाई वो गुरुद्वारे के अंदर वो सीओ साहब है तो वो आएंगे, तो जैसे ही वो आएंगे हाथ जोड़ेंगे और सीओ साहब पहले करेंगे और फिर उसके बाद में गुरबाणी करके वो जैसे सिस्टम होता है। तो जो कोयलो फलो कम्स सीनियर है, वहाँ आके वो गुरु ग्रंथ साहब रखी हुई है, तो उनको नीचे दंडवत करना चाहिए और हाथ जोड़ना चाहिए। वो तो नहीं, बिकॉज मिलिट्री के अंदर if I am a Sikh officer and if I am posted in any unit तो I will do what this thing, and if I am जैसे मैं हूँ और मेरी है तो मैं गुरुद्वारा में जैसे वो करते हैं, या अगर मुस्लिम्स हैं तो वहाँ पर मैं मस्जिद में जैसे करते हैं वैसे करूँगा, ठीक है। और अगर आप क्रिश्चियन हैं तो जैसे गोरखा रेजिमेंट में है तो आप वहाँ भी भगवान का वो पूजा करेंगे, जैसे वो गोरखे करते हैं वैसे करेंगे। मतलब कोई रिलीजन नहीं होता, आपका वही रिलीजन है जो आपके ट्रूप्स का रिलीजन है।
Because you are a soldier, you are an officer. तो ये इसने आके वहाँ पर गुरु ग्रंथ साहब को दंडवत नहीं किया, प्रणाम नहीं किया जैसे करते हैं, सल्यूट किया। तो पास में फ्लाइट लेफ्टिनेंट या स्क्वाड्रन लीडर कामत साहब बैठे हुए थे। तो भाई हमने तो इतना उन, उन लोगों ने इतना रेस्पेक्ट दिया कि मेजर हमीर सिंह की बजाय ये एयरफोर्स के अफसर आ गए हैं, ये सीनियर है, इनको पहले बुलाओ। तो कामत साहब बोलते हैं गॉड सल्यूटिंग फकिंग बास्टर्ड, धीरे से। So we all were sitting there, मतलब भगवान को तू सल्यूट कर रहा है, प्रणाम करना भाई। So that incident also I still remember. I hope Kamat साहब is <laughs> alive and kicking and this thing. And this fellow didn't do it. अब वो बैठ गया। तो फिर हम लोगों ने सबने एक एक करके उनके बाद में जाके गुरु ग्रंथ साहब को प्रणाम किया, फिर जो भी वो करते हैं। और फिर उसके बाद में वो राज करेगा खालसा आकी रहे ना कोई, लेकिन हम लोगों को ना तो सुना ही पड़ता था आकी, वैसे हमें पता था बिकॉज हम लोग तो गुरुद्वारे वगैरह ट्रेनिंग में भी जाते थे, वैसे भी हमारे बहुत सिख फ्रेंड्स थे, और एज ए यंगस्टर तो बाद में तो और ज़्यादा बन गए। तो जैसे ही वो बोलेंगे राज करेगा खालसा, तो हम लोग जान करके उनको चिढ़ाने के लिए जोर से बोलते बाकी रहे ना कोई, तो बिकॉज पाकीज भी सब देखते थे, तो बड़ा मतलब यूँ हमें वो, बिकॉज नाउ भुट्टो साहब आ गए और स्विट्ज़रलैंड के वो लोग आ गए, कौन से रेड क्रॉस वाले, एंड इतना डर भी नहीं था कि अभी ये हम लोगों को मार सकते हैं, बिकॉज अब चिट्ठियाँ भी चली गई उस साइड से, हमारा जो आर्मी वाइव्स एसोसिएशन से गुटका, चाहे वो गुरु ग्रंथ साहिब का हो, चाहे कुरान का हो, चाहे बाइबल का हो, चाहे गीता का हो, ये सारे गुटके वगैरह भी सबको जितने थे उनके सब हमारी जो इधर वाइफ्स थी ऑफिसर्स की, और जो हमारे जवानों का army wives and air force wives association वालों ने भेजे थे, तो ये भी सबको मिल गए, तो सब लोग वो थे। अच्छा, उससे पहले जब सिगरेट वगैरह की बात थी तो सिगरेट कहाँ है, वो लोग देते नहीं थे, और वो लोग पीते पीते कुछ भी कोई या फिर अखबार होगा तो वैसे ही हम अखबार कभी कभार वो दे देते थे, तो उसको क्या करेंगे, यूं ही रोल करेंगे, कुछ नहीं, माचिस भी वो देते नहीं थे, बड़ी मुश्किल से कैसे भी करके मतलब करेंगे। तो फिर उसको तो अगर वो लगा दी, थोड़ा सा भी धुआं हो गया तो वो तो करने नहीं देंगे, तो यूं ही बनाएंगे सिगरेट, वो पेपर वाली <laughs> जस्ट टू पास टाइम। उसके बाद फिर वो हमारी जो वहाँ से उन्होंने भेजी, तो दैट सिगरेट वी विल एक लगाएंगे, सबको पता है कि एक पनामा का पैकेट आया है, अब ये पता नहीं हम जाएंगे पता नहीं तीन महीने में, दो महीने में, छः महीने में, तो एक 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 कश नहीं भी लगा रहा, हम तो पीते ही नहीं थे सिगरेट, ठीक है ना। तो सारे के सारे वो इसको, जैसे हम सारे हैं सात के अफसर या आठ नौ दस, एक दो सी के अफसर थे, दो तीन सी के अफसर थे, वो नहीं तो नौ और सात सोलह में से तेरह चौदह सब उसका एक ऐसे लगा कि ओए अकेला ही पी लेगा क्या। <laughs> <laughs> So this used to happen. This is how we pass that time. So these are some incidents. So this also I just wanted to. अब ये जब सारा हो गया तो एक दिन वो भुट्टो साहब आए और उन्होंने बोला कि जाओ, हम लोग तो अपना यूं यूं है और आप लोग जाओ, क्योंकि यहाँ समझौता हो गया था। Because it must have transpired between both the governments कि हिंदुस्तान के और पाकिस्तान के जो वेस्टर्न साइड के आ, जो पी ओ डब्ल्यूज़ हैं उनको एक्सचेंज करेंगे। हम लोग थे कोई पाँच सौ, सवा पाँच सौ, उनमें बी एस एफ वाले भी थे जो पहले दिन ही मतलब बेचारे जो पोस्टों पे थे और वो तो या फिर जो लड़े और ऐसे, और उनके थे कोई हज़ार, डेढ़ हज़ार या सोलह सौ, सत्रह सौ। तो इन लोगों को जब एक्सचेंज किया गया तो हम लोगों को एक दिन रात को सडनली बोला कि आज आप लोगों को ले जाएंगे। तो पता लग गया, उन्होंने ड्रेस भी वो पुरानी जो काली वाली थी वो ले ली और दूसरी ड्रेस पहनाई, वो एक खाकी पैंट शर्ट और सबको अपना जो भी वहाँ पर था क्या था, there was nothing except दोस्त, तो वो वाले कपड़े भी हम लोग जो हमारे क्रॉस लगे हुए थे ले जाओ भले, और शूज़ थे वो लेके आ गए। तो रात को वो बोले कि हम बसों में ले जाएंगे, तो पता था कि पाकिस्तान में कहीं भी बीच में बसों पे पथराव वगैरह हो सकता है, तो पट्टे जिस बस से आना था वो बसों में तो लाए नहीं और ट्रेन से ले आए। ट्रेन से ले आए, रात में कोई कितने बजे रवाना किया और लाहौर सुबह चार बजे उतार के अफसर में अफसरों को ले गए और जवानों को बैरक्स में ले गए और एक बैरक खाली करा दिया। और उनकी जो बटालियन, उनकी जो पलटन थी उनको सबको बताया नहीं, और कुछ जो थे उनको करके जवानों को, और फिर हम लोग अफसर मेस में वहाँ पर ब्रेकफास्ट वगैरह करा के फिर वो वाघा बॉर्डर ले आए। वाघा बॉर्डर ले आए और वाघा बॉर्डर पे एक एक करके, तो सबसे पहले वहाँ भी एक सेकंड लेफ्टिनेंट गुरुंग था जो आसाम राइफल्स का था, और उसके बाद में पीछे मैं, वो मेरा ही कोर्समेट था, उसके भी एक बैनेट से उन्होंने पहले ही दिन, क्योंकि वो अपना टनल खुदवा रहा था और ऊपर आया तब तक देखा उसको बिफोर ही रियलाइजेज और वो ही फॉल्स डाउन, मतलब नीचे बचाव करे तब तक उसके यहाँ, नहीं तो वो घोंप रहा था उसको वो, तो गोली तो ऊपर से निकल गई और बेनेट थोड़ा सा उसके लग गया था। तो हम दोनों ने क्रॉस किया, हमारे यूनिट के लोग आए, उन्होंने हमको रिसीव किया। ज्ञानी जैल सिंह जी चीफ मिनिस्टर थे पंजाब के, और हमारी यूनिट के अफसरों के अलावा जनरल हीरा थे जो आर्मी हेडक्वार्टर से आए थे, उन्होंने हमें रिसीव किया और फिर हमको अमृतसर ले गए। अमृतसर में अमृतसर के कलेक्टर और वहाँ के जो भी पदाधिकारी थे और जो मिलिट्री के ऑफिसर्स थे और गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने इंक्लूडिंग द चीफ मिनिस्टर हम लोगों का स्वागत किया और सब लोग मिले। वहाँ जो मिलिट्री कमांडर्स थे उनकी वाइफ्स और ये सिविलियन ऑफिसर्स और ऑल दी पीपल एंड बड़े बड़े मिनिस्टर्स इंक्लूडिंग ज्ञानी जैल सिंह।
Then in the night only we were put in the trains.
जी।
वो जो ट्रेन थी फिर वो दिल्ली के लिए रवाना हो गई। हम लोगों का स्वागत किया, बहुत ही वहाँ पर अच्छा फंक्शन किया और ट्रेन में next day morning Delhi Cantt, पूरी भीड़ लगी हुई है हम लोगों से मिलने के लिए। लेकिन दिल्ली कैंट पे नहीं उतरना था, उतरना हाँ दिल्ली कैंट पे ही उतरना था। दिल्ली कैंट पे ही पूरा मतलब जितने भी वो आसपास के लोग थे आए, वो सब स्वागत कर रहे हैं। पेरेंट्स वगैरह भी जिनके पहुंच गए, मेरे वाले तो नहीं पहुंचे थे, कोई और एक दो जने आए थे जयपुर से जो, और सारे ऑफिसर्स और जवानों के मिलने के लिए। लेकिन फिर हम लोगों को आ, उनसे सेपरेट करके अपने अपने, क्योंकि अभी डीब्रीफिंग होनी थी। मिलिट्री का सिस्टम होता है, मिलिट्री का सिस्टम होता है, वो पूछते हैं भाई ये इतने साल के लगभग वहाँ रह के आए हैं 11 महीने, तो ये क्या वहाँ किया, इनको क्या किया, कोई ऐसा तो नहीं हुआ कि you know they become, इनको ब्रेन वॉश कर दिया गया है या कुछ ऐसे तो नहीं है।
क्या क्या हुआ वहाँ?
तो वो सारा का सारा एक सिस्टम होता है। They ask you questions and they ask you, वो ऑटोमेटिकली वो उसमें मिलिट्री के एक्सपर्ट्स होते हैं, वो करते हैं। तो आपको, आपको कुछ शक है तो उसको 2-3 बार करेंगे, नहीं है तो आपको एक ही बार में and then you are allowed to meet your parents, your friends, your whatever family members and all. तो वो हो गया। तो हमको वहाँ रखा पहले तो आरटी, आरटी मेस में या कहीं भी, और फिर एक दो दिन, एक आधे दिन में फिर बीकानेर हाउस वगैरह भी अलाउ कर दिया, बिकॉज राजस्थान वाले चाहते थे कि हम उनके साथ जाएं। तो बीकानेर हाउस राजस्थान का, तो हम राजस्थान के ऑफिसर्स थे, हमको वहाँ ले गए कुछ जो सीनियर थे। तो दैट इज़ हाउ. फिर दिल्ली वालों ने हमारा स्वागत किया। आज भी मेरे पास एक सर्टिफिकेट है जो मेरे घर में लगा हुआ है। हम दिल्ली वासी बहुत ज़्यादा मतलब प्रेम से, जो भी वहाँ पर दिल्ली की सरकार थी, दिल्ली के अफसरान थे, गवर्नमेंट ऑफ india थी और डिफेंस मिनिस्ट्री के लोग थे, army headquarters, naval headquarters, air force, सारे लोग थे। और हम लोग जब बैठे हुए थे तो ऐसे बिठा रखा था और जनता सामने थी और बाकी कुछ कुर्सियाँ वगैरह लगी हुई थी वहाँ पर, वो ऑफिसर्स और उनकी वाइफ्स और children and all the other बड़े बड़े अधिकारी, आई ए एस, वाई एस जो भी ऐसे, और बड़े बड़े राजनीतिज्ञ वगैरह जो भी डिफेंस मिनिस्ट्री के थे। तो कैन यू जस्ट इमेजिन, एक लड़का था, वो घूमता घूमता सबको देख रहा है, young boy, must be tenth और इलेवेंथ, उन दिनों में शायद ट्वेल्थ तो होता ही नहीं था। वो आया और मेरे पास में कि सर मैं आपसे आपको ये देना चाहता हूँ, 10 रुपये होंगे या दो दस दस के नोट होंगे जो भी मुझे। मैं कहा बेटा इसकी ज़रूरत नहीं है, ऐसे ऐसे। नहीं सर, मैंने उसका वो उस बंदे का वो जो देखा ना, वो बाद में कहीं मिलिट्री ऑफिसर बना होगा, उसने फिर मैंने पूछा था, मुझे याद उसका नाम नहीं है, लेकिन शर्मा, Wonderful fellow, सो मतलब वो इतना इम्प्रेस हो गया कि वो मुझे वो देखे ही रहा। मैं देख रहा था, वो सिर्फ मुझे ही उसने नोटिस किया, मेरे पास आया, और क्योंकि बातचीत कर रहे होंगे तो वो सब सुन रहा था, और फिर उसको पता था कि देखिए इनकी गोली लगी हुई है, इनके यहाँ भी लगी हुई है। तो मुझे वो याद है, उसकी शक्ल मुझे आज भी याद है लड़के की। Little tall, very handsome, but very very serious बंदा, बड़ा यूँ वो। तो I remember उन लोगों ने भी फिर किया। फिर हफ्ते भर के अंदर वो सारा का सारा हो गया। फिर then they gave us leave, फिर we went on fourteen days leave. तो मैं जोधपुर गया। जोधपुर में मेरे पिताजी और बाकी लोग मिलने के लिए आए। मेरे गांव के अंदर इन लोगों ने फंक्शन रखा। तो जब मैं जोधपुर मेरे पिताजी से मिला तो मुझे बहुत मतलब एकदम ही पूरा सेंटिमेंटल हो गया, मुझे जो भी रोना शोना आना था वो आ गया। दूसरे भी आए थे उनके साथ में, दूसरे मेरे पिताजी सरपंच थे गांव के, दूसरे भी आसपास के पंचायत के सरपंच और बहुत लोग आए। तो काफिला लेके वो फिर गए यहाँ से। I know उन दिनों के अंदर आपको पता है इतनी जीपें कारें नहीं होती थी, सिर्फ बीडीओ और कलेक्टर और इन्हीं लोगों के पास में होती थी। I am talking about seventy two. जब गांव गए तो इतने लोग, इतनी भीड़, और मतलब जो स्वागत किया और जो you just imagine that the whole this thing, और सब लोग बहुत ही मतलब कि भाई चौधरी साहब आपके बेटे जैसा हमें भी मतलब सुपुत्र मिले। और बड़ा एक ऐसा माहौल था कि जहाँ मतलब आप सोचते हो कि यार वास्तव में आ, हाँ कुछ न कुछ है। और ये जब मैं बोल रहा था तो आपको पता है कि हम मिसिंग बिलीव्ड किल्ड थे। तो मिसिंग बिलीव्ड किल्ड में आपको पता है कि मेरी यूनिट में जो मेरा बिस्तर था, हमारी यूनिट को भी ये कंफर्म करने में कि मैं जीवित हूँ या शहीद हो गया, तो मेरा बिस्तर था वो गांव भेज दिया। आपको पता है जिसका बिस्तर गांव चला जाता है, it is taken for granted that और टेकन that way कि अब ये बंदा नहीं आएगा वापस, ये मिलिट्री में काम आ गया। तो जब ये बिस्तर चला गया गांव में और एक चिट्ठी साथ गई कि आपका बेटा बड़ा शूरवीर था, उसने बहुत ही वीरता दिखाई, जो भी उसको टास्क दिया गया उसने पूरा किया, हमारी यूनिट बहुत ही मतलब उसके आ, वीरता पे बहुत प्राउड हैं, बहुत ज़्यादा हमको गर्व है। चला गया ये चिट्ठी। नेचुरली My father won't believe it, मेरी माँ भी नहीं बिलीव करेगी, लेकिन लोग तो आपको पता यही होता है, अरे वो बस। तो जैसे ही मेरी बुआ का गांव था, तीन साढ़े तीन कोस वहाँ से पड़ता था, उनको बोल दिया। अच्छा, कुछ लोग मिलने भी आ गए, तो मना किया मेरे पिताजी ने कि नहीं ऐसा हो नहीं सकता। माय फादर हैड फेथ कि नहीं वो जहाँ भी है। तो मेरी बुआ और कुछ लोग वहाँ के वो रोते रोते आ गए। फिर उनको बोला कि नहीं, because my father and mother stop believing. और मेरी माँ ने किसी ने जाके बोल दिया कि अब ऐसे ऐसे कर रहे हैं, अब कहाँ आएगा, वो तो नहीं है इस संसार में। तो मेरी माँ ने बोला कि मेरा एक बेटा अगर काम आ भी गया देश के, मेरे बाकी पांचों को भी मैं मिलिट्री में भेजूँ। तो that was my mother and my father didn't believe. So he went to one पंडित जी, बहुत ही फेमस थे वहाँ, एक गांव है सोजत के पास में। वो मेरी जो टेवा लिखा हुआ था, उन्होंने बोला कि नहीं इसके शायद गोली लगी है, मुंह पे लग सकती है, शरीर में लग सकती है, लेकिन ये मतलब इसके जो ये जन्मपत्री के हिसाब से ये आदमी मरा नहीं है, आपका बेटा नहीं मरा है, चौधरी साहब आप विश्वास करो। तो आए मेरे पिताजी और फिर उन्होंने सोच विचार किया और गए दिल्ली। पहले जयपुर गए, जयपुर में मिर्धा साहब से मिले और फिर बोला कि नहीं आप जाओ। रामनिवास जी मिर्धा उन दिनों में मिनिस्टर ऑफ स्टेट होम थे, तो डिफेंस मिनिस्टर कोई और थे, तो उनके पास गए। उन्होंने बोला अच्छा पता करते हैं। बोला साहब ऐसे ऐसे हमारे चौधरी साहब का बेटा। तो उन्होंने फ्लैग मीटिंग करवाई। उन्होंने डिफेंस मिनिस्टर को बोला, फिर आर्मी हेडक्वार्टर्स ने उनके जो हमारी यूनिट के सामने जो यूनिट्स थी उनसे बात की, फ्लैग मीटिंग कराई कि बोला हाँ हाँ second lieutenant G R Chaudhary जीवित है और रावलपिंडी हॉस्पिटल से अभी लायलपुर फोर्ट जेल में है। मतलब ये मैसेज, फिर भी इस मैसेज को भी पहुंचने में काफ़ी टाइम लग गया, लेकिन फिर भी आपको पता है वो, अब मेरे पिताजी और माताजी को तो ये हो गया, तो लोग भी मानने लगे कि हाँ यार ऐसी बात हो गई। ये उन लोगों के बीच में बात हुई। रामनिवास जी ने बाद में मिर्धा साहब ने घर पे खबर भेज दी, पर चार छः महीने बाद में जैसे हमारे वाले यहाँ पर रिकॉर्ड करके भेजते थे, तो हम लोगों का भी आए वो उनके पाकिस्तान टीवी वाले और रेडियो वाले कि मेरा नाम gangaram chaudhary है, मैं श्रीमान चौधरी साहब मोटाराम जी का बेटा हूँ, मैं राजोला कला का रहने वाला हूँ, मैं second lieutenant third nine G R का सेफ हूँ, जीवित हूँ और अच्छा हूँ। अब ये मैसेज रेडियो में पाकिस्तान टीवी ने, सब लोग पाकिस्तान टीवी लगा के रखते थे। अच्छा, मेरे पिताजी के पास रेडियो पंचायत का भी था और खुद का भी था, लेकिन उन्होंने नहीं सुना। लेकिन पूरे राजस्थान में किसी ने जयपुर में सुना, किसी ने बठिंडा गांव में सुना, किसी ने किसी और, वो सब आए भाग के, उन्होंने बताया, तो तब तो क्लियर भी हो गया था। So you know when I came back, that was how the whole this.
ये वीडियो से आपने कुछ सीखा ना, बाकी के वीडियोस भी देखिए, बहुत तगड़े वीडियोस होते हैं TRS clips hindi पर। आपको बस चैनल को एक्सप्लोर करना है, ये वाली प्लेलिस्ट देख लीजिए, आपके लिए बनाई है।